एक बहुत बड़ा धमाका होने वाला है क्योंकि एक बिग अपॉर्चुनिटी मिल गई है HFCL को, जो कि 5G gear making company है, होम ग्राउंड, जो कि 5G equipment telecom कंपनियों के लिए बनाती है। सबसे अच्छी बात यह है क्योंकि ये होम ग्राउंड कंपनी है तो कहीं ना कहीं जो अभी तक बाहर से इक्विपमेंट मंगाए जा रहे थे, जैसे कि आप जियो एयर फाइबर डिवाइस देख रहे थे, या हम बात करें जो टावर पे इक्विपमेंट है वो या तो नोकिया बना रहा था, या बात करी जाए तो अलग अलग कंपनियां इरिक्सन बना के इंडिया में इंस्टॉलेशन कर रहा था। तो फाइनली HFCL को अब वो ग्रेट अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है, जिसमें कि कहें तो कंपनी के लिए तो एक बिग चांस देखने के लिए मिलता है, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आपको एक बिग बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। क्योंकि बात की जाए तो होम ग्राउंड कंपनी को तब अच्छी डील मिलती है तो वो चीपेस्ट प्राइस में प्रोडक्ट बनाते हैं, जिसमें कि आपको एक अच्छी फैसिलिटी मिल पाती है और जल्दी इंस्टॉलेशन, क्योंकि जैसे जैसे डिवाइस अवेलेबल होंगे तो आपको जल्दी कनेक्शन भी मिल सके। जैसे कि बात की जाए तो ये जो डील की गई है वो 623 करोड़ में की गई है HFCL की तरफ से, ऑफिशियली अनाउंसमेंट आया। सबसे अच्छी बात ये लगी। और ये जो है वो स्पेशली 5G network के लिए इक्विपमेंट, जो कि आपके जियो एयर फाइबर हो गए या 5G dongle हो गए, जो कि हमने एयरटेल के भी आपको दिखाए थे, इस तरीके के देखने के लिए मिल सकते हैं। लेकिन एक सबसे बड़ा रहस्य वाला पार्ट ये है कि इन्होंने भी किसी पार्टिकुलर telecom company का नाम नहीं लिया कि इस telecom company के साथ हमने पार्टनरशिप की है, लेकिन जितना बड़ा अमाउंट 623 करोड़ का देखने के लिए मिलता है तो मतलब हमारे पास अभी दो telecom ऑपरेटर मेनली देखने के लिए मिले, क्योंकि जियो शायद इससे किनारा कर सकता है, क्योंकि जियो ने पहले ही एक प्री प्लान बना रखा था जिसपे कि वो वर्क भी कर रहा है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए, क्योंकि जियो ऑलरेडी मल्टीपल कंपनियों के साथ टाई अप कर चुका था, जैसे कि आप multiple Jio air fibre device भी देख रहे हैं जिसपे कि आपको अलग अलग इक्विपमेंट देखने के लिए मिल रहे हैं। तो इसी वजह से कहें तो HFCL के साथ जियो का डायरेक्टली कंबाइन होना तो वो इतना लगता नहीं है, लेकिन एयरटेल और VI दो ऐसे टेलीकॉम अभी हैं जिसमें कि एयरटेल सबसे बड़ी दुविधा यही है कि इक्विपमेंट नहीं है, जो कि एयरटेल एक्सस्ट्रीम एयर फाइबर जो है वो जल्दी जल्दी नई सिटी के अंदर लेके आए। दूसरी बात यह है कि नेटवर्क पे वर्क करना है, क्योंकि नॉन स्टैंड अलोन और स्टैंड अलोन के चक्कर में एयरटेल अभी भी फंसा हुआ है, तो उसे किस तरीके की दुविधा को ख़त्म करे। और दूसरी बात यह है कि क्योंकि तब चीपेस्ट प्राइस में डिवाइस मिलेंगे तो एबिलिटी ज़्यादा होगी, और एबिलिटी ज़्यादा होगी तो क्योंकि HFCL already अपने मतलब 5G device market में शो कर चुका था, जैसे कि बात की जाए तो ऑफिशियली, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं telecom कंपनियों को झुकना ही था कि हाँ एक होम ग्राउंड में मतलब गियर मेकिंग कंपनी है जिससे कि वो 5G equipment खरीद सकते हैं और लोगों को बहुत सस्ते प्राइस में स्पेशली इंडियन कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो फाइनली अब आपको VI या एयरटेल के तरफ से या शायद जियो के तरफ से भी नए डिवाइस देखने के लिए मिल जाए। जरूरी नहीं है कि एयर फाइबर ही देखने के लिए मिले, छोटे डोंगल देखने के लिए मिले या पोर्टेबल राउटर देखने के लिए मिले, इस तरीके के इक्विपमेंट भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं 5G network पे, क्योंकि जिस तरीके से डिमांड कोलैप्स हुई है एयर फाइबर को लेके, तो कहीं ना कहीं जो इफेक्ट है वो बड़ी टेलीकॉम कंपनियों पर देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से आशा लगाई गई थी कि हाँ कि जैसे हम मतलब wireless Jio true 5G network या 5G नेटवर्क पे एयर फाइबर डिवाइस लेके आएंगे, लेकिन पूरी तरीके से जो डिमांड है वो कोलैप्स करी है। जो वायरलेस ही ब्रॉडबैंड सपना था वो शायद सपना ना रह जाए, लेकिन आने वाले टाइम में वो बढ़नी है डिमांड, क्योंकि जिस तरीके से आपको घेरा जा रहा है कि हर चीज़ के लिए पैसे लिए जा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि हर चीज़ आपको मोबाइल पे अवेलेबल करवानी है, तो मतलब इंटरनेट की रिक्वायरमेंट है, वो एजुकेशन से रिलेटेड हो या आप नॉर्मली सरकारी कोई कागज़ भर रहे हो तो वो भी आज की डेट में आप घर पे कर सकते हैं, लेकिन विदाउट इंटरनेट नहीं। और दूसरी डिमांड ये है कि हार्डवेयर डिमांड, जो कि आपका लैपटॉप डेस्कटॉप हो गया और मोबाइल में टैबलेट हो गया, तो इस तरीके की डिमांड भी इंक्रीज करना कहीं ना कहीं एक पूरा मैनेजमेंट बिठाया जाता है, तो कहीं ना कहीं आपको बड़े इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी, मतलब वायरलेस ब्रॉडबैंड, जो आपकी रिक्वायरमेंट आज नहीं तो 2030 तक मेनली टारगेट लगाया जा रहा है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है 2030 तक वायरलेस ब्रॉडबैंड पे शिफ्ट हो चुके होंगे, क्योंकि 5G नेटवर्क इतना कैपेबल है कि वो multiple facility at a time provide करवा सकता है आपको मोबाइल में हाई स्पीड कनेक्टिविटी भी, साथ में वायरलेस ब्रॉडबैंड सर्विस जो कि एक स्टेबल स्पीड में आपको देखने के लिए मिलती है। देखते हैं HFCL क्या नए धमाके करता है, उस पर पैनी निगाह रहेगी। जैसे कुछ नया आता है तो वैसे ही आपको Regular Update करते रहेंगे। उसके लिए एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।